इरान समर्थित प्रॉक्सी गुटों से घिरे इस्राइल पर हरवक्त हमले का खत्रा मन्रा रहा है लिबनान के हिजबुल्ला से लेकर यमन के हूती तक अपने खतरनाक हतियारों से इस्राइल पर हमलावर है बीते दिनों इरान ने भी करीब 200 बैलिस्टिक मिसाइले दाग कर मिडिल इस्ट में हल्चल बढ़ा दी थी इससे बॉखलाए इसराइल ने इरान को करारा जवाब देने की धम की दी थी दावा है कि इसराइल गुपचुप तरीके से इरान पर बड़ा पलटवार करने की तयारी कर रहा है इसी गड़ी में अमारिका भी सीधी तोर पर मदद करने के लिए कूद पड़ा है इसराइल और हिजबुला में बढ़ते संगर्ष के बीच अमेरिका ने एडवानस एंटी मिसाइल सेक्योरिटी सिस्टम थाड़ देने का फैसला लिया माना जा रहा है कि इरान के हालिया मिसाइल हमलो और इलाके में बड़ते तनाव के जवाब में ये कदम उठाया गया है थार्ट सिस्टम इस्राइल की एयर डिफेंस सिस्टम को और मजबूत करने के इरादे से तैनाद किया जाएगा अमेरीके मदद से इरान और उसके प्रॉक्सी गुटों के बैलिस्टिक मिसाइल हमलों को रूखा जा सकेगा यह एलान पेंटागन के प्रवक्ता मेजर जनरल पेट राइडर ने किया है जहां इसराइल के पास पहले से ही एक से बढ़कर एक एयर डिफेंस सिस्टम है तो सवाल उठता है क्या कि इसराइल को अमेरीके मिसाइल डिफेंस सिस्टम की जरूरत क्यों महसूस हुई है तो बता दे कि एरान और उसके सहयोगी गुट अब हाइपर्जोनिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला बूल रहे है ऐसे में थाड की तैनाती इसराइले डिफेंस को अतिरिक्त सुरक्षा देने का काम करेगी इसे इसराइल में होने वाले नुकसान में भी कमी आने की उमीद जताई गई है आईए जानते हैं कि ये थाड क्या है और इसकी ताकत क्या है थाड बेहद एडवांस डिफेंस सिस्टम है इसे कम दूरी से लंबी दूरी तक की डालिस्टिक मिसालों का सामना करने के लिए बناया गया है ये ऐग ऐसा सिस्टम है जो वायू मंडल के अंदर और बाहर दोनों जगह टार्गेट रूपने में सक्षम होता है यह डेफेंस सिस्टम आस्मान से आती मिसाइल को हवा में ही खत्म कर देता है इसमें एक मिसाइल का वज़न 900 किलोग्राम होता है वीज दश्मलब 3 फीट लंबे मिसाइल का व्यास 15 इंच होता है यह 10,000 किलोमीटर प्रती घंटा के रफ़तार से दुश्मन टारगेट की तरफ बढ़ती है इसमें कोई विसफोटक वारहेट नहीं होता इसमें कितने पावर्फुल रडार लगे हैं कि वो 3000 किलोमीटर तक की दूरी के खत्रों का पता लगा कर इंटरसेप्ट कर सकता है और लॉंचर में 8 इंटरसेप्टर लगाये जा सकते हैं इसमें रडार और रेडियो उपकरण भी शामिल होते हैं प्रतेक लॉंचर को रिलोड करने में करीब आदा घंटे का वक्त लगता है एक थार्ट सिस्टम को उपरेट करने के लिए पिच्च्यानवे अमेरीकी जवानों की जरूरत होती है ऐसे में साफ है कि अमेरीका के थार्ट सिस्टम की तैनाती इरान और उसके प्रॉक्सिबूटों के लिए सक्थ संदेश है इसराइल के खिलाव किसी भी आगे कि सैन्निवरिधी के गंभीर परिणाम हो सकते हैं जहां खुद अमेरीका भी इसराइल का साथ देने के लिए सीधे तोर पर उतर सकता है पर तलबे के अमेरीका इसराइल की रक्षा में ना सिर्फ उसकी मदद कर रहा है बलके अलाके में अपनी मौजूद की बढ़ा कर राजनितिक बढ़त भी हासिल कर रहा है